आज हम बहुत ही टेस्टी Paryushan और तिथि के लिए बिना फर्मेंटेशन एकदम क्रिस्पी Rice Dosa, Ragi dosa और बाजरे का डोसा बनाएंगे। और ये डोसा बनाने के लिए हमें पहले से कोई भी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, जब मन करे तब इंस्टेंट बना सकते हैं। और साथ में हम डोसा के साथ सर्व करने के लिए एकदम टेस्टी चटनी बनाएंगे।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम Rice Dosa बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ एक कप चावल का आटा लिया है और ये एकदम बारीक वाला आटा लेना है। तो इतने आटे में से हम चार से पाँच डोसा बना सकते हैं। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून नमक ऐड करेंगे, आधी टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर ऐड करेंगे और साथ में वन फोर्थ टीस्पून सूखी हरी मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हो। और आठ से दस सूखा करी पत्ता को हाथ से इस तरह से क्रश करके ऐड करेंगे, जिससे डोसा का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और चुटकी भर हींग भी ऐड करेंगे। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ एक कप चावल का आटा लिया है, तो हमें दो कप पानी ऐड करना है। और यहाँ मैंने अभी एक कप पानी ऐड कर दिया है और इसे हम विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक साथ में पानी ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो लम्स हो जाएंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये डोसा बनाने के लिए हमें दही का यूज़ नहीं करना है और ना ही फर्मेंटेशन के लिए रखना है। इंस्टेंट बनाएंगे तो अभी हम एक कप पानी और ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर ज़रूरत लगे तो हम बाद में भी और पानी ऐड करेंगे। तो ये Instant Dosa बनाने के लिए हमें बैटर एकदम पतला रखना है, जिससे ये डोसा एकदम जालीदार बनेंगे और क्रिस्पी बनेंगे। तो देखिए सब अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे चावल का आटा अच्छे से भीग कर फूल जाएगा। तब तक हम डोसा के साथ सर्व करने के लिए एकदम टेस्टी चटनी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ इस तरह का सूखा वाला नारियल लिया है। इसे हम इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप चाहो तो ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हो। तो ये सूखा नारियल को हम गर्म पानी में भिगा कर बनाएंगे, जिससे कोकोनट ऑयल की स्मेल भी नहीं आएगी। तो ये सूखा नारियल मैंने आधा कप से थोड़ा कम लिया है। अब ये मैंने गर्म पानी लिया है, इसमें हम सूखा नारियल को कट किया था वो ऐड कर लेंगे और साथ में दो कश्मीरी लाल मिर्च के बीज निकाल कर वो भी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से पंद्रह से बीस मिनट के लिए भीगने देंगे, जिससे ये मिर्ची और कोकोनट सॉफ्ट हो जाएगा। और साथ में थोड़ी सी इमली को भी मैंने भिगा दिया है। तो ये दोनों को हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए भीगने देना है। और पंद्रह से बीस मिनट के बाद कोकोनट और मिर्ची में जो गर्म पानी था वो निकाल देंगे और छोटे मिक्सचर बाउल में ऐड करेंगे। एक टीस्पून दालिया ऐड करेंगे, चुटकी भर हींग, वन फोर्थ टीस्पून जीरा और वन फोर्थ टीस्पून नमक ऐड करेंगे और साथ में इमली का जो पानी था वो भी ऐड करेंगे और अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये बिना पानी ही पहले ग्राइंड करना है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एकदम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो ज़रूरत के हिसाब से हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे, जिससे अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। तो देखिए ड्राई कोकोनट की चटनी बनकर तैयार है और कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको ज़्यादा पतली चाहिए तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो। और ये चटनी में तड़का चाहिए तो आप राई जीरा और हींग का भी तड़का कर सकते हो।
अब 15 से 20 मिनट के बाद देखिए चावल के आटे का बैटर अच्छे से सेट हो गया है और इस तरह से ऊपर पानी आ जाएगा तो हमें जब डोसा बनाना है तब इस तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर डोसा बनाएंगे और कंसिस्टेंसी भी परफेक्ट है। और यहाँ डोसा बनाने के लिए मैं नॉनस्टिक पैन गरम करने के लिए रख दिया है और पैन अच्छे से गर्म होना चाहिए, गैस की फ्लेम भी हाई रखेंगे और इस तरह से हम कप की मदद से बैटर को डाल देंगे। तो जब बैटर डालें तब गैस की फ्लेम हाई रखनी है और बैटर पतला होगा तो डोसा में जाली अच्छे से बनेगी। और बैटर को हमें बाहर से अंदर की तरफ डालना है और डोसा इस तरह से थोड़ा ड्राई हो जाएगा तब हम थोड़ा सा घी डाल देंगे और इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। और ये डोसा पकने के लिए तीन से चार मिनट लगती है। और डोसा पकाने के लिए गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है, जिससे ये डोसा जल्दी से पक जाएगा और एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए ये डोसा बनकर तैयार है और देखकर ही पता चल जाता है कि ये डोसा कितना क्रिस्पी बना है। तो गर्मा गर्म डोसा को हम कोकोनट चटनी के साथ सर्व कर देंगे और दूसरा डोसा बनाकर तैयार करेंगे। तो एक बार गीले कपड़े से हम तवे को पोंछ लेंगे और वापस गैस की फ्लेम हाई कर देंगे और बैटर को हम इस तरह से बाहर से अंदर की तरफ डाल देंगे। तो ये अपने आप जाली इस तरह से बन जाएगी और जहाँ ज़्यादा गैप है वहाँ हम थोड़ा-थोड़ा और बैटर डाल देंगे और इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकने देंगे। और डोसा इस तरह से थोड़ा ड्राई हो जाए तब थोड़ा सा घी डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और तीन से चार मिनट में ये डोसा एकदम क्रिस्प हो जाएगा। तब इसे हम तवे से निकाल कर प्लेट में सर्व करेंगे। तो ये डोसा को आप गर्मा-गर्म ही खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब हम Ragi dosa बनाएंगे, जिसे नाचनी का डोसा भी बोलते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ आधा कप नाचने का बारीक वाला आटा लिया है। साथ में एक टेबलस्पून चावल का आटा भी ऐड करेंगे, वन फोर्थ टीस्पून नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके पतला बैटर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ आधा कप रागी का आटा लिया है, तो हमें एक कप पानी ऐड करना है और ज़रूरत लगे तो हम पानी और भी ऐड करेंगे। तो जितना आटा लिया है उससे हमें डबल पानी ऐड करना है। तो विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे बैटर में एक भी लम्स नहीं होगा। और ये आटा भीगने के बाद थोड़ा फूल जाएगा तो पानी और ज़रूरत लगे तो ऐड करेंगे। तब तक हम डोसा बनाने के लिए नॉनस्टिक पैन को गर्म करने के लिए रख देंगे। तो देखिए यहाँ तीन से चार मिनट में आटा अच्छे से सेट हो चुका है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ज़रूरत लगे तो हम पानी और ऐड करेंगे। तो देखिए कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी है तो दो टेबलस्पून पानी और ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए अब प्रॉपर कंसिस्टेंसी है। तो डोसा बनाने के लिए यहाँ तवा भी अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और इस तरह से बैटर को हम बाहर से अंदर की तरफ डाल देंगे और जहाँ ज़्यादा गैप है वहाँ हम थोड़ा-थोड़ा बैटर और डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे, जिससे ये डोसा जल्दी से पक जाएगा और क्रिस्पी बनेगा।
तो इस तरह से डोसा थोड़ा ड्राई हो जाएगा तब हम थोड़ा सा घी डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो देखिए तीन से चार मिनट में ये डोसा क्रिस्पी बन गया है। तो इसे हम सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। अगर आपको दूसरी साइड भी पकाना है तो पका सकते हो। तो ये डोसा को भी आप गर्मा गर्म ही खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अब हम दूसरा डोसा बनाकर तैयार करेंगे। तो गैस की फ्लेम वापस हाई कर लेंगे और इस तरह से हम बैटर डाल देंगे। तो इतने बैटर में से हम दो से तीन डोसा बना सकते हैं। तो ये डोसा एकदम जालीदार और क्रिस्पी बनाने के लिए सिर्फ एक दो चीज़ का ध्यान रखना है कि बैटर की कंसिस्टेंसी प्रॉपर होनी चाहिए और गैस का टेम्परेचर हम प्रॉपर रखेंगे तो ये डोसा एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए ये दूसरा डोसा बनकर भी तैयार है। तो गर्मा गर्म डोसा को कोकोनट चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो देखिए ये डोसा कितना क्रिस्पी बना है, तोड़ने से ही पता चल जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसे आप पर्युषण या तिथि के लिए चौविहार के वक्त एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना। अब हम बाजरे का डोसा बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ आधा कप बाजरे का एकदम बारीक वाला आटा लिया है और इतने आटे में से हम दो से तीन डोसा बना सकते हैं। वन फोर्थ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, चुटकी भर काली मिर्च पाउडर और चुटकी भर हींग ऐड करेंगे। साथ में हम वन फोर्थ टी स्पून रोस्टेड जीरा पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून सूखी हरी मिर्ची का पाउडर भी ऐड करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हो या फिर चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हो। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करेंगे। तो देखिए अभी बैटर गाढ़ा है तो वापस पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ आधा कप बाजरे का आटा लिया था जिसमें हम एक कप पानी ऐड करेंगे। साथ में हम वन फोर्थ टी स्पून सौंठ पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे ये डोसा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब बैटर को हम पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे और पाँच से सात मिनट के बाद कंसिस्टेंसी हम चेक करेंगे तो कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी है तो वन फोर्थ कप पानी और ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए डोसा बनाने के लिए कंसिस्टेंसी एकदम प्रॉपर है। तो यहाँ नॉनस्टिक पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका है और गैस की फ्लेम भी हाई रखेंगे और इस तरह से हम बैटर को बाहर से अंदर की तरफ डाल देंगे और जहाँ जहाँ ज़्यादा गैप लगे वहाँ हम वापस थोड़ा सा बैटर डाल देंगे। और ये गरम तवे पे बैटर डालेंगे तो अपने आप अच्छे से ये जाली बन जाएगी। और डोसा को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तो दो से ढाई मिनट के बाद इस तरह से डोसा ऊपर से थोड़ा ड्राई हो जाएगा तब हम घी डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड करके बाजरे का डोसे को हम साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएंगे और एक से डेढ़ मिनट के बाद वापस साइड चेंज करेंगे। और ये देखिए डोसा एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार है। तो गर्मा-गर्म डोसा को कोकोनट चटनी के साथ सर्व कर देंगे और इसी तरह हम दूसरा डोसा बनाकर भी तैयार करेंगे। तो दूसरा डोसा बनाने से पहले वापस हमें गैस की फ्लेम हाई कर देनी है और इस तरह से बैटर को हमें डाल देना है।
और वापस गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे और डोसा को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाएंगे, जिससे ये अच्छे से क्रिस्पी बन जाएगा। और डोसा ऊपर से थोड़ा ड्राई होने के बाद ही हम थोड़ा सा घी डालेंगे। आप चाहो तो ऑयल भी डाल सकते हो। दो से ढाई मिनट में डोसा ऊपर से ड्राई हो जाएगा तब साइड चेंज कर लेंगे और दूसरी साइड भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। और एक से डेढ़ मिनट के बाद देखिए डोसा एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार है। तो इसे हम कोकोनट चटनी के साथ सर्व कर देंगे। तो आप भी Paryushan या तिथि के लिए इंस्टेंट क्रिस्पी जालीदार डोसा को चौविहार के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। Thank you.